दोस्तों, गंदे पीले दांतों को दोबारा सफ़ेद चमकदार बनाने के लिए मैं आपके साथ में ऐसी रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जो कि 100% इफेक्टिव है और एक ही बार के इस्तेमाल से आपको बहुत फ़र्क महसूस होना शुरू हो जाएगा। तो ये रेमेडी दोस्तों बहुत ही यूजफुल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो जल्दी से जल्दी चैनल को Subscribe कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। सबसे पहला इंग्रेडिएंट आपको ले लेना है लहसुन को। लहसुन में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हमारे गम्स में से इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करती है। अगर हमारे दांतों में सड़न हो जाती है, दांत खराब हो जाते हैं, दांत हमारे पीले पड़ने लगते हैं या फिर हमारे दांत सड़ने लगते हैं, तो ऐसे में हमारे गम्स में सूजन आती है, इन्फ्लेमेशन आना शुरू हो जाता है, हमारे मसूड़ों में से खून निकलना शुरू हो जाता है। लहसुन जो है हमारे मसूड़ों से सूजन को कम करने का काम करती है, इन्फ्लेमेशन को कम करती है। साथ ही साथ लहसुन में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है जो कि बैक्टीरिया को किल करने में सबसे बेस्ट है। इस रेमेडी को बनाने के लिए कम से कम तीन से चार लहसुन की कलियों का हम इस्तेमाल करेंगे और इसका इस्तेमाल करके हम अपने दांतों को साफ करने वाले हैं। लहसुन ना सिर्फ हमारे गम्स में सूजन होने नहीं देता है, बल्कि हमारे दांतों को मोती जैसे चमकाता भी है। लहसुन हमारे दांतों को नेचुरली सफ़ेद करने का काम करता है। ये हमारे दांतों पर से पीली परत गंदगी को हटाने के लिए सबसे बेस्ट होता है। लहसुन को मैं इस तरीके से ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो खलबत्ते में भी लहसुन को क्रश करके यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे ग्रेटर का इस्तेमाल करा है क्योंकि बड़ी आसानी से हम ग्रेटर की मदद से लहसुन को ग्रेट कर सकते हैं। इस रेमेडी को आपको शुरुआत में अगर आपके दांतों में कीड़े पड़ गए हैं या दांतों में सड़न है या पीलापन है, तब आपको हफ्ते में इसे तीन बार इस्तेमाल करना है। और जब आपके दांत एक बार ठीक हो जाए, आपके दांतों में सफ़ेदी आ जाए, तब भी आपको प्रिकॉशन के तौर पर हफ्ते में एक बार इस रेमेडी का इस्तेमाल करना है। मैं भी दोस्तों हफ्ते में एक बार इस रेमेडी का इस्तेमाल ज़रूर करती हूँ, क्योंकि है रेमेडी है ही इतनी ज़बरदस्त और जो भी रेमेडी मुझ पर काम करती है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है, वही रेमेडी सिर्फ मैं इस चैनल पर आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। जो अगला इंग्रेडिएंट है जो हमारे दांतों पर से पीलेपन की परत को हटाने का काम करता है, वो है नींबू का रस। नींबू में होता है विटामिन सी और नींबू का जो रस होता है वो हमारे दांतों पर सफेदी लाने का काम करता है। नींबू एक ब्लीच की तरह काम करता है। हम अपने चेहरे पे ब्लीच इसलिए करते हैं दोस्तों क्योंकि हमारे ब्लीच करने से जो टैनिंग होती है वो रिमूव हो जाती है और चेहरे पर के दाग धब्बे भी हल्के होते हैं और साथ ही जो स्किन की रंगत होती है वो भी निखरती है। बिल्कुल उसी तरीके से ये जो नींबू है हमारे दांतों पर एक ब्लीच की तरह काम करता है। ये हमारे दांतों पर से गंदगी को हटाता है, पीलेपन को साफ करता है और हमारे दांतों को मोती जैसे चमकाता है। दांत सड़ने के, खराब होने के बहुत सारे कारण होते हैं दोस्तों। हम ठीक से ब्रश नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं या जंक फूड खाते हैं और दिन में दो बार जो ब्रश नहीं करते हैं उनके दांत सबसे जल्दी खराब होते हैं और धीरे धीरे करके पीलापन चढ़ने लगता है और सड़ने लगते हैं दांत। दांतों में कैविटी होने का भी यही कारण है कि हम बहुत ज़्यादा जंक फूड खाते हैं, हम बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं और सबसे पहले जिनके दांत खराब होते हैं वो वे लोग होते हैं जो मीठा ज़्यादा खाते हैं, उसके बाद ब्रश नहीं करते हैं। और जब हम ब्रश करते हैं तो ज़्यादा टाइम हम अपने दांतों को नहीं देते हैं। जब भी हम ब्रश करते हैं दोस्तों, कम से कम दो से तीन मिनट हमें अपने दांतों को ज़रूर देनी चाहिए। कुल्ला करने की जल्दी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। दांतों को ठीक तरीके से, अच्छी तरीके से टाइम देकर क्लीन करना चाहिए, तो ही हमारे दांत अच्छी तरीके से साफ होते हैं। लहसुन की तीन से चार कलियां, नींबू का रस और जो आखिरी में इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ पे डाला था वो है कोलगेट। जो नींबू का ये रस है थोड़ा सा हम और डाल देंगे ताकि इसका अच्छी तरीके से पेस्ट बन जाए। कोलगेट हम इसलिए ले रहे हैं दोस्तों क्योंकि यहाँ पर हमने गार्लिक यानी कि लहसुन का इस्तेमाल करा है। हो सकता है ऐसे कारण हमारे मुंह में बैड स्मेल आए और जब हम गार्लिक के साथ टूथपेस्ट को मिक्स करेंगे तो हमारे दांत भी साफ हो जाएंगे और हमारे मुंह से बैड स्मेल भी नहीं आएगी। और इस रेमेडी को इस्तेमाल करने के बाद दोबारा आपको टूथपेस्ट इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इनफ टूथपेस्ट इसमें ऐड करा है। लगभग दो टाइम चल जाए उतना हमने इसमें टूथपेस्ट यूज़ करा है। तो इतनी जब रेमेडी आप अगर बनाएंगे तो दो बार आपकी आराम से चल जाएगी। और इसमें लगभग एक चम्मच नींबू का रस मैंने ऐड करा है। नींबू का रस हमारे दांतों पर से पीले परत को हटाने का काम करता है, हमारे दांतों को मोती जैसे चमकाने का काम करता है। और लहसुन क्या करता है, हमारे मसूड़ों से इन्फ्लेमेशन यानी कि सूजन को कम करता है। अगर खून निकलता है तो खून को भी रोकने का काम करता है लहसुन। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करके एक थिक सा पेस्ट आप बना लें। ये पेस्ट जो है ना बहुत ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। एक टूथब्रश ले लें, टूथब्रश की मदद से इसे आप अपने दांतों पर अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहें तो अपनी उंगलियों की मदद से भी अपने दांतों पर अप्लाई कर सकते हैं। मैं तो टूथब्रश लेकर ही इसे अपने दांतों पर अप्लाई करती हूँ। शुरुआत में अगर आपके दांत बहुत ज़्यादा पीले या ख़राब है तो शुरुआत में हफ्ते में तीन बार आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करें और धीरे धीरे करके जब आपके दांत अच्छे हो जाए, दांतों में से सड़न चली जाए, दांत आपके सफ़ेद हो जाए तो कम से कम हफ्ते में एक बार उसके बाद आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करें। होम रेमेडीज़ बहुत ही इफेक्टिव होती है दोस्तों, जड़ से आपकी परेशानी को दूर करती है। और इनकी खास बात ये होती है कि इनके कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं होते। दोस्तों आप भी मेरी सिंपल सी रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें, रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। साथ ही यदि वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके जरिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।